आप ये देखें कि एक लड़के को बोल दे कि चलो आपको दस पंद्रह हज़ार मिलेगा, रात आप आ जाओ, वो आराम से चली जाती। मैं ये नहीं कहती कि प्रोड्यूसर भी गलत है, क्योंकि हमारी लड़कियों का ही कसूर है। जब आप जाके प्रोड्यूसर को ऐसे ऐसे करोगे ना, तो आदमी तो वैसे ही आदमी ज़ात है, आप ये बात जानते हैं, समझते हैं। तो हमारी लड़कियों ने कुछ बेड़ा करके, जो न्यू ये लड़कियां आ रही हैं ना, जिनका पता ही नहीं, अगर कोई पंद्रह पंद्रह बीस बीस सीटें लेगा, आपको पता है कि टिकट क्या है, पंद्रह सौ, दो हज़ार, पच्चीस सौ, तो पंद्रह बंदे अगर आए तो कम अज़ कम चालीस पैंतालीस हज़ार रुपये तो एक बंदे का गया ना, जो सीटें लेकर आ रहा है। तो वो ऐसी सीटें देगा क्या? दुनिया समझदार है, पब्लिक खुद समझदार है, हर चीज़ समझती है। वो भी लड़कियां हैं कि जिनको एक दो महीने उनके नीचे गाड़ी आ गई, बंगला आ गया, ऐवें थोड़ी बन जाते हैं।
क्या में बन जाते?
<laughs> आप खुद समझदार हैं, ये पब्लिक जो है ना, ये सब समझती है, इनको सब पता है।
अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं ज़ाहिद ख़ान और आप देख रहे हैं NoorPakistan। हमारे साथ एक बहुत ही खूबसूरत और बहुत अच्छी डांसर Shazia Bloch इनका नाम है। और इनसे बात करते हैं कुछ थिएटर हवाले से, कुछ इनकी खूबसूरती के हवाले से, और बहुत सारी बातें मैं करना चाहता हूँ इनसे। ये मुझे मिलती नहीं थी, आज ये मिल गई हैं और मैंने सारी दिल की बातें इनके साथ कर देनी है। ठीक है, अस्सलाम वालेकुम।
अस्सलाम वालेकुम एंड सॉरी वालेकुम सलाम एंड अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपकी अपनी Shazia Bloch। नहीं, ये बात नहीं है, आप बिज़ी बंदे हैं माशाल्लाह, आप सीनियर बंदे हैं हमारे, अल्लाह पाक आपको मज़ीद इज़्ज़त दे। आपके पास टाइम नहीं था, हमारे पास तो टाइम ही टाइम है। <laughs>
नहीं शाज़िया, मैं बड़े अरसे से आपको देख रहा हूँ, आप फील्ड से थोड़ी सी गायब हैं, गुम हैं, उसकी क्या वजह?
उसका रीज़न ये देखें, हमने एक साथ बड़े ड्रामे किए हुए हैं, काम किया हुआ है, तब काम होता था। आजकल काम नहीं है। आजकल लड़कियां इतनी न्यू आ चुकी हैं शोबिज़ में, जिनको सेट पे खड़ा होना नहीं आता, बस वो गाना लगा दो, डांस कर ली, तो यानी कि ड्रामा कर लिया उन्होंने।
लेकिन पैसे सबसे ज़्यादा वो ले रही हैं, पब्लिसिटी भी बड़ी, क्या वजह?
उसका रीज़न ये है कि देखें, जब आप यानी कि मैं ये नहीं कहती कि प्रोड्यूसर भी गलत है, क्योंकि हमारी लड़कियों का ही कसूर है। जब आप जाके प्रोड्यूसर को ऐसे ऐसे करोगे ना, तो आदमी तो वैसे ही आदमी ज़ात है, आप ये बात जानते हैं, समझते हैं। तो हमारी लड़कियों ने कुछ बेड़ा करके, जो न्यू ये लड़कियां आ रही हैं ना, जिनका पता ही नहीं है, जिनको एक्टिंग नहीं आती, डांस भी इतना नहीं आता, गाना एक तरफ से जा रहा है, बोल एक तरफ जा रहे हैं, लड़की खुद इधर जा रही है, काम का पता ही नहीं है। हाँ, ये है कि उनके पंद्रह पंद्रह बीस बीस सीटें आ रही हैं तो वो काम कर रही हैं।
कैसे आती हैं ये सीटें?
देखिए, आप भी समझदार बंदे हैं, ये जो दौर जा रहा है ना, इस दौर में कोई किसी को एक टाइम का खाना भी ना खिलाए। तो अगर कोई पंद्रह पंद्रह बीस बीस सीटें लेगा, आपको पता है कि टिकट क्या है, पंद्रह सौ, दो हज़ार, पच्चीस सौ, तो पंद्रह बंदे अगर आए तो कम अज़ कम चालीस पैंतालीस हज़ार रुपये तो एक बंदे का गया ना, जो सीटें लेकर आ रहा है। तो वो ऐसी सीटें देगा क्या? दुनिया समझदार है, पब्लिक खुद समझदार है, हर चीज़ समझती है। हम लोग एक फ़नकार बंदे, हम लोग अपने काम से काम रखते हैं, हम लोग कहाँ से सीटें लाएँ? हमारे नहीं है फ़ैन, हम नहीं बनाते। मैं नहीं, मेरे पास यहाँ तक कि मेरे पास फ़ोन भी नहीं है, मुझे घर से इजाज़त नहीं है।
फंक्शन होते हैं, गैदरिंग शो होते हैं, उसकी वजह से फील्ड पे क्या असर है?
बहुत बुरा असर है। आप ये देखें कि एक लड़के को बोल दे कि चलो आपको दस पंद्रह हज़ार मिलेगा, रात आप आ जाओ, वो आराम से चली जाती। वो सिर्फ ये सोच रख के जाती है कि यार यहाँ पे हम लोग एक वीक पूरा करें, जो हमें एक वीक के पैसे मिलेंगे वो उनको एक रात में मिल जाते हैं।
जिस वजह से कर रही हैं। और ये गलत बात है, फ़नकार का फंक्शन करना बनता नहीं, फंक्शन की लड़कियां अलग होती हैं, लेकिन अब सब मिक्स हो चुका है। मैं हर लड़की को भी बुरा नहीं करी, लेकिन कुछ लड़कियां हैं, कुछ लड़कियों की वजह से सारी लड़कियां बुरी बनी हुई हैं।
लड़की आजकल की जो कुछ लड़कियां वर्गल का कितना का सहारा लेती हैं?
बहुत ज़्यादा। पहली बात यह है कि उन्होंने एक तस्वीर की खातिर किसी प्रोड्यूसर से रिलेशन बना लेंगे, हमारी तस्वीर यहाँ लगाओ। अब हम लोग 10-12 साल से काम कर रहे हैं, मेहनत करके काम सीख के आगे बढ़े हैं, ठीक है ना। पर अल्हम्दुलिल्लाह कमाते हैं, अपना इज़्ज़त का कमा रहे हैं, उतना कमा रहे हैं कि जो हमारे घर का चूल्हा जल जाए। आजकल वो भी लड़कियां हैं कि जिनको 1-2 महीने उनके नीचे गाड़ी आ गई, बंगला आ गया, ऐवें थोड़ी बन जाते हैं।
क्या में बन जाती?
<laughs> आप खुद समझदार हैं, ये पब्लिक जो है ना ये सब समझती है, इनको सब पता है।
पब्लिक सारी समझती है, जाहिर बात है मेहनत मजदूरी करती हैं इसलिए बनाती हैं, हम क्यों गलत तरफ लेके जाएं। वो डांस करती हैं।
डांस तो हम भी करती हैं, हम लोग 12-12 साल होंगे आज तक एक प्लॉट नहीं ले सके। क्यों
आप फ़ोन रख लें, आपका प्लॉट आ जाएगा।
नहीं, मुझे वैसा प्लॉट नहीं चाहिए ना।
नहीं, फ़ोन पे बात करनी, फ़ैन से बात, हर लड़की फ़ैन बनाती है, दोस्त बनाती है, बातें करती है, तो आप फ़ैन क्यों नहीं बनाती?
मैं फ़ैन इसलिए नहीं बनाती क्योंकि ये जो लॉकडाउन हुआ था ना, लॉकडाउन में इन्होंने पब्लिक का दिमाग कर दिया है ख़राब। अब वही यानी कि फ़ैन बनते हैं जिनके आप बिस्तर पे जाओ, इन्होंने पब्लिक को ख़राब किया। देखें आप पब्लिक जो जो दिखाएंगे ना, पब्लिक वो चीज़ मांगेगी। अब एक लड़की यानी कि पब्लिक को इशारा कर दे भी आप मुझे इनाम करा दो रात में आपके साथ, हमने तो खुद यहाँ से गाड़ियों में बैठ कर जाते हुए देखे हैं, तो वहाँ बंदा क्या करे, वहाँ पे हम जैसी क्या करें, हम भी वही कर लें, फिर उनमें हम में क्या फ़र्क है, कोई फ़र्क नहीं है।
हो सकता है उनके पास रक्शे का किराया ना हो, वो गाड़ी पे घर छूट जाती हूँ।
मैं खुद रिक्शे में आती जाती रहती हूँ।
आप मेरे पास गाड़ी, आप मेरे साथ चलें।
<laughs> नहीं, अल्लाह पाक आपको मज़ीद दे। लेकिन गाड़ी इसलिए सेल की थी, मैंने अपनी सिस्टर की शादी करनी थी, तो इतना कुछ था नहीं, फिर जिस वजह से मुझे अपनी गाड़ी से।
शादी की आपने?
हाँ, लव मैरिज की है बाकायदा।
थोड़ा इंतज़ार नहीं कर सकती थी?
<laughs> नहीं देखिए, जब अच्छा जीवन साथी मिल जाए तो फिर तो करना चाहिए। और मुझे मेरे ससुराल से, मेरे हस्बैंड से सख्ती से, यानी कि दरअसल शोबिज़ मैं इसलिए कर रही हूँ, ये नहीं कि मैं उनके लिए कर रही हूँ, अल्लाह का दिया वो उनके पास सब कुछ है अल्हम्दुलिल्लाह। मैं बाकायदा 1.5 साल घर ही बैठी रही हूँ, भूखी थोड़ी मरी हूँ। उन्होंने मेरी फैमिली को, मुझे सबको सपोर्ट किया है। मेरी मम्मा का इंतकाल हुआ है, मेरे जो पापा हैं ना वो माजूर हैं, 5वीं मंजिल से गिरे हैं, तो कमाने वाला कोई नहीं है घर में, जिस वजह से मैंने जो भी कमाना है मैंने अपने घर भेजना है। मेरे हस्बैंड के लिए 1 रुपया मेरा हराम है, वो मुझसे पैसे नहीं लेते।
सियासत से लगाव है?
थोड़ा बहुत।
सियासतदानों से लगाव है?
हाँ, मियाँ साहब से, क्या बात है उनकी,
मियाँ साहब से लव करती?
वो अच्छे इंसान है। देखिए जब तक वो थे ना, मुझे नहीं लगता कि इन्होंने तो वैसे बोल दिया ना कि भी वो <clears throat> केस वेस, आज तक कोई चीज़ प्रूफ तो करे ना, जितना उन पे इल्ज़ाम लगाया है।
आउट ऑफ कंट्री गई आप?
नहीं,
वजह?
नहीं है, शौक नहीं है।
शौक के लिए नहीं जाते लोग, पैसा कमाने के लिए जाते।
तो अपने पाकिस्तान में सब कुछ है, क्यों हम लोग बाहर जाएं, किसी की गुलामियाँ करें, किसी को शो करें का किस लिए? अपने पाकिस्तान में मुझे मेरा नाम मुझे मेरे पाकिस्तान ने दिया है ना।
अच्छा ये बताएं, आपने मूवी की?
हाँ जी बिल्कुल, मूवीज़ की हैं, पंजाबी, पश्तो, सराइकी।
मज़ा किस में आया?
ज़्यादा मज़ा तीनों में, क्योंकि तीनों हमारी अपनी ज़ुबानें हैं।
हाँ ये भी बात ठीक है। कौन कौन सा शहर घूमी आप?
पाकिस्तान तो पूरा घूमी हूँ।
हाँ ये से आप पूरा, सॉरी मैं माफ़ी चाहता हूँ।
रिकॉर्डिंग की वजह से, शूटिंग की वजह से, यानी कि आते जाते, वैसे घूमने का कभी टाइम नहीं मिला। रिकॉर्डिंग की तरह घूम लें तो घूम लें, अदरवाइज़ तो टाइम ही नहीं होता इतना।
अच्छा आप क्या कहते हैं कि आने वाली जो नई लड़की है उसे अब थिएटर में आना चाहिए?
ये जो दौर जा रहा है ना, इस दौर में तो बिल्कुल नहीं आना चाहिए। किसी की भी बहन बेटी को इस दौर में नहीं आना चाहिए, क्योंकि इस टाइम ना बहुत गंदगी, बहुत ज़्यादा गंदगी फैली हुई है, जिस वजह से हमारी ऐसी फ़नकारें हैं कि जो जिन्होंने फील्ड से किनारा कर ली है, काम ही नहीं कर रही वो।
NoorPakistan के लिए कुछ कहना चाहेंगे?
I love you.
NoorPakistan I love you too. NoorPakistan को लाइक कीजिएगा, Subscribe कीजिएगा, शेयर कीजिएगा ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। मुझे और Shazia Bloch को दीजिएगा इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।
अल्लाह हाफिज़।